हुआ है दोस्तों अगर आपका सावमी पुनिकनर कैमरा क्रेस हो रहा है जैसे की रेडीबी के अंदर दोस्तों अपडेट किया है कोश्च लो होन थो मुझे पर मेरे पास दूए मैं कमेंट आएं दो तीन तो वो बोल रहा है कि कैमरा जो है क्रेस हो रहा है दोस्तों मेरे संग भी हो चुका है मेरे संग जो है दो दिन पहले हुआ था तो इसका जो मैं आपको बताने बाला हूं कि आपको क्या करना है ठीक है तो अभी तो मेरे दोस्तों कैमरा अच्छी तरह इसे work कर रहा है आप देख सकती है तो इसको open कर रहा है तो मेरा camera जो कोई भी crash जो है नहीं हो रहा है ठीक है जैसी मैं camera पहले open कर रहा था तो मुझे रीबूट को option दे रहा था कि अपने phone को reboot कर दीजी तो आपका camera जो है ठीक हो जाएगा तो मेरा phone जो है camera जो है ठीक हो गया पहला step जीए आपके phone को crash हो रहा है camera तो आप एक बार अपने phone को restart कर लीजिए ठीक है तो और फिर दोस्तों दूसरा track है फिर भी camera वर्क नह अंदर होता है तो वह भी ट्रेक आपको जो है काम कर जाएगी camera crash की ठीक है तो जो है आपको क्या करना है आपको settings के अंदर जाने के बाद आपको सबसे नीचे scroll down करना आपको जाना installed apps के अंदर installed apps के अंदर जाने के बाद आपको उपर searching का option देखेगा आप सिंपली सर्च कीजिए यहाँ पर camera देख सकते हैं आपको जो है camera आ चुका है आपको क्या करना है इसको कर लेना है नीचे देख सकते हैं एक आरा हो को force stop उसके बगल में एक आरा है clear data तो clear data पर आपक क्लिक करेंगे और यहां से कर देंगे clear all data पर क्लिक ठीक है clear all data पर क्लिक कर देंगे तो आपका जो है यह देखिए fix हो जाएगा problem तो देख सकते हैं मैंने फोन का camera किया open और फिर से जो है मेरी new settings मांगने लगा है और आपका camera 100% जो है यह अची तरह से work करने लगा तो आपको दो step करने आपको simply जो एक इस्टाले रफसकेंदे जागे clear data कर लेना है अपने phone को reboot करके देख लेना है ठीक है तो यह दोस्तों दो tips हैं तो आपको जेंटर परसंट जो है work करेंगी अगर आपको वीडियो तो प्सेंदा आई हो तो प्लीजिट वीडियो को लाइक कीजिए सेर कीजिए अब आपने अवधी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्ली चैनल को जोड़ी सब्सक्राइब करें ठेंक्यू